Guys welcome back to the video of koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और आज मॉर्निंग के अंदर बहुत शानदार अपडेट्स आ चुके हैं आप सभी के लिए, जो आज के इस वाली वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं। केवाईसी को लेकर एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आ चुका है। जिन लोगों की केवाईसी अभी तक अटकी हुई है, अंडर प्रोसेस है, तो उनको क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है और उसके साथ साथ इंडिया से लेके मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट आ चुका है बार्टर सिस्टम को लेके, पेमेंट्स को लेके और pi network का क्या प्राइस होने वाला है, इस चीज़ को लेके आज के वीडियो के अंदर आपको एक्यूरेट पता लगेगा। हाँ गाइस, एक्यूरेट पता लगेगा। उसके साथ और भी सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आज की इस वाली वीडियो के अंदर आप जानने वाले हो। अगर आप एक गलती करते हो जिसकी वजह से आपका जो अकाउंट है पाई अकाउंट वो सस्पेंड हो जाएगा, तो अगर आप ये गलती करते हो तो प्लीज़ ये गलती मत करना। सारी चीज़ों को हम डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं और जो हाईलाइट्स है इसके अंदर हम कम चीज़ें रखेंगे क्योंकि वीडियो के अंदर आप सभी के लिए बहुत सारे एज अ सरप्राइजेस भी हैं। दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। एंड गाइस अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे फर्स्ट अपडेट आ चुका है जहाँ पे बात की जा रही है कि pi network इतना ज़्यादा मोस्ट एक्टिव crypto करेंसी क्यों बना हुआ है स्मार्टफोन के अंदर। जैसा कि आप सभी को पता है पूरे वर्ल्ड के अंदर pi network का हर एक तरीके से प्रमोशन हो रहा है। बात की जाए पाई की टैक्सीज की बात की जाए, पाई की पेमेंट्स की बात की जाए, पाई चैन मॉल की बात की जाए, बार्टर सिस्टम की बात की जाए, हर एक लेवल के लोगों को यहाँ पे जोड़ा जा रहा है, हर एक कंट्री को जोड़ा जा रहा है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। और ये जो चीज़ है हर कोई crypto करेंसी नहीं कर रहा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ जो कि वियतनाम से आ चुका है और यहाँ पे आप सभी को पता लगेगा कि pi network का प्रमोशन किस लेवल पे हो रहा है और pi network की एक्चुअल वैल्यू कितनी है, क्योंकि इंडिया के अंदर बहुत सारे ऐसे पाइनियर्स हैं जो pi network के साथ अपनी माइनिंग को स्टार्ट कर चुके हैं और बहुत आगे तक पहुंच चुके हैं और सभी लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है इस चीज़ को लेके। तो यहाँ पे एक रिपोर्ट दिखाई जा रही है जो कि लाइव रिपोर्ट है। यहाँ पे आप सभी पहले फुटेज देखो, ये इस टाइप का कुछ फुटेज है और यहाँ पे ऐसा पेपर डॉक्यूमेंट में सारी चीज़ें लिखी गई है और ये शॉप है और उसके साथ यहाँ यहाँ पे एज अ प्रॉपर रेस्टोरेंट्स है और प्रॉपर सारी फुटेज कौन सा रूम है और कितनी पेमेंट हुई है आप यहाँ पे ध्यान से देखो। एक पाई की भी प्रॉपर पेमेंट नहीं हुई है, पॉइंट फाइव सेवन पाई के आसपास की पेमेंट हुई है। यहाँ पे ट्रांजैक्शंस भी लिखी है, सारे प्रूफ से, रियल ऑथेंटिक प्रूफ से आप सभी के सामने। और यहाँ पे एज अ वैल्यूएशन की बात की जाए तो वन पाई का वैल्यूएशन इन अ वियतनाम यहाँ पे कुछ अमाउंट लिखा है टू जीरो थ्री जीरो समथिंग करके, और इसको एज अ यूएस डॉलर की बात करें तो सौ डॉलर के आसपास बताया जा रहा है। अब यहाँ पे इसी चीज़ को और क्लैरिफाई करके इन्होंने बताया है the price of staying in hotel is about point five seven pi equals to fifty seven dollars. Guys यहाँ पे आप देखो पॉइंट फाइव सेवन मतलब कि एक एज अ प्रॉपर पाई नहीं है, उसका भी एज अ अमाउंट फिफ्टी सेवन डॉलर के आसपास आप सभी को देखने को मिलता है। और यहाँ पे साफ साफ लिखा है जो होटल है उसने ऑफर किया था कि एक पाई के हिसाब से ये हंड्रेड डॉलर्स का एज आप पे करेंगे। यहाँ पे बताया जा रहा है while staying in hotel room does not require hundred dollars according to the screenshot of the transaction. यहाँ पे सौ डॉलर देने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ जो पेमेंट करनी है वो पाई के अंदर करनी है। और यहाँ पे लाइव प्रूफ है और यहाँ पे साफ साफ लिखा है लाइव इन द रूम और the analogy is approximate and valuation. और यहाँ पे साफ साफ आप भी अंदाज़ा लगा सकते हो किस बिहाफ पे पाई का प्राइस अब फ्यूचर में आप सभी को देखने को मिल सकता है। और अभी के टाइम में एक चीज़ आपने नोटिस करी कि एक पाई का एज अ वैल्यूएशन सौ डॉलर के आसपास है, वो चीज़ आप एक बार हटाओ और आप यहाँ पे ये देखो कि जो ट्रांजैक्शंस है वो पाई के अंदर हो रही है और जो एक्सपेंसिव रूम आप नॉर्मली बाय कर देते वो सिंपली यहाँ पे आप बाय कर पा रहे हो। एंड गाइस चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ। यहाँ पे बताया जा रहा है जिन लोगों ने एज अ अपना फ़ोन नंबर और फेसबुक अकाउंट वेरीफाई नहीं किया तो उन सभी पाइनियर्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है। यहाँ पे साफ साफ लिखा है this is very important for pioneers. अगर आपने ये नहीं किया होगा तो इस वजह से आपकी KYC में भी प्रॉब्लम आएगी, आपके ट्रांजैक्शंस में भी प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ पे बताया जा रहा है जिन लोगों का एज अ वेरीफाई हो चुका है प्रॉपरली, मान लो फेसबुक वेरीफाई हो चुका है, तो उस सिचुएशन के अंदर आपको वापस उसको लॉग इन करना है और वहाँ पे कुछ चीज़ों की रिन्यू परमिशन देनी है, वो आपकी अकाउंट की सेफ्टी के लिए होने वाला है। तो यहाँ पे लिखा गया कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स है। सबसे पहले फेसबुक ऑन करना है, फिर वहाँ पे जाने के बाद आपको सेटिंग में जाना है, फिर जो नेक्स्ट चीज़ है प्रोटेक्टिंग एप्लीकेशन एंड वेबसाइट, तो ये इस चीज़ को आपको अनेबल करना है, ठीक है, प्रोटेक्टिंग एप्लीकेशंस एंड वेबसाइट। इससे क्या होगा, किसी भी एज अ अननोन वेबसाइट के अंदर अगर आप एंटर करते हो या किसी अननोन एप्लीकेशन के अंदर आप एंटर करते हो तो आपका अकाउंट जो हैक होने वाला होता है वो बहुत ही कम मात्रा होती है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि आप ना अपनी डिटेल्स को किसी भी एप्लीकेशन में जाके लॉगिन कर देते हो क्योंकि वो आपको लगता है कि सेम एप्लीकेशन है, बट वो सेम नहीं होती है, ठीक है। ये किसी स्कैमी का भी अकाउंट हो सकता है, उस चीज़ को भी अभी क्लियर करेंगे। तो उस सिचुएशन के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उसके बाद जो नेक्स्ट है लॉगिन बाय फेसबुक, सिंपली उसके बाद लॉगिन करना है। उसके बाद आपको pi network का exist as a application check करना है, वो एक्टिव हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर वो एक्टिव नहीं हुआ तो उस सिचुएशन के अंदर आपको एज अ जाना है प्रॉपर्टीज़ पे, उसके बाद एक्सपायरी करके देखने को मिलेगा, फिर उसके बाद आपको क्लिक करना है pi network पे और वहाँ पे चूज़ करना है क्या, रिन्यूअल ऑफ वैलिड। तो वहाँ पे आप चूज़ करोगे तो आपको वापस ऑप्शन देखने को मिलेगा और इस चीज़ को सभी को करना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ जो कि KYC को लेके आ चुका है, उसी से रिलेटेड है। यहाँ पे बताया जा रहा है open Pi app to check if you have receive KYC certification. तो यहाँ पे अभी क्या है, एप्लीकेशन के अंदर बहुत ज़्यादा अपडेट्स आ चुके हैं जो कि आप सभी को देखने को मिला होगा। और पाई को टीम ने यहाँ पे साफ-साफ बोला है कि इन्होंने बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है KYC as a project के ऊपर और यहाँ पे सारी चीज़ों को बहुत बेहतरीन तरीके से बिल्ड किया जा रहा है और जितने भी इसके पाइनियर्स हैं सभी को एज अ डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है हर एक लेवल पे। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को इन्होंने शेयर किया है जो आप सभी को एज अ कंप्लीट करना ज़रूरी है in a terms of KYC।
और यहाँ पे बताया जा रहा है identity verification of refers to as K Y C is the process to verify your identity, जो कि आपका इंपॉर्टेंट होगा एज अ मैन ट्रांसफर करने के लिए और बाकी के फ्यूचर प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट करने के लिए। एंड गाइस अब हम बात करते हैं बाई चांस आपका नेम गलत हो जाता है तो उस सिचुएशन में क्या कर सकते हो। तो यहाँ पे एज अ आप देखते हो एक बंदा है जिसका नेम गलत हो चुका है और यहाँ पे इनका नाम सचिन पांडे करके है, बट यहाँ पे पांडे की स्पेलिंग में ए मिसिंग है। तो इस सिचुएशन के अंदर इनका जो अकाउंट है आठ महीने तक एज अ रिव्यू के अंदर रखा गया है, प्रॉब्लम के अंदर रखा गया है, जैसा कि आप सभी स्क्रीन के अंदर देख सकते हो किस तरीके से अंडर प्रोसेस के अंदर शो कर रहा है। ये हाफ एज अ कंप्लीट हुआ है, प्रॉपर कंप्लीट नहीं हुआ। बट इन्होंने देखो क्या क्या चीज़ें कंप्लीट कर रखी है। अकाउंट वेरिफिकेशन की बात करें तो फ़ोन नंबर वेरीफाई कर रखा है, फेसबुक वेरिफिकेशन कर रखी है, ईमेल एड्रेस वेरिफिकेशन करके, और यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है जो ईमेल आईडी है उसको वेरीफाई करना ज़रूरी है, मतलब तीनों को ज़रूरी है, बट ईमेल आईडी को आप ऐसा मत सोचना कि ये ज़रूरी नहीं है। इसको आप अपडेट करोगे तो जो भी के वाई सी से रिलेटेड आपके अकाउंट पर इशूज़ होंगे या जो भी चीज़ होंगी आपके ईमेल आईडी पे बता दी जाएंगी, जिससे क्या होगा आपको एज अ प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा, आप सिंपली उस चीज़ को रिसॉल्व कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे इनकी यही गलती हुई थी कि इन्होंने जल्दीबाजी में अपना नेम गलत डाल दिया, जिसकी वजह से इनको प्रॉब्लम हो रही है। सो, अभी तो इसके अंदर कोई भी एज अ चेंजिंग का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा, बट कुछ कुछ लोगों को एज अ चेंजिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है और यहाँ पे इस चीज़ को भी अपडेट किया जा रहा है। तो मेरी आपसे एक चीज़ इंपॉर्टेंट बात कहनी है कि आप सभी जब भी अपना इस चीज़ को भरें तो अपनी जो भी चीज़ें हैं, phone number, Facebook, email ID और आपका नाम, ठीक है, और कौन सी कंट्री से आप इस चीज़ को फिल कर रहे हैं और जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, सभी को तरीके से अपलोड करें, जल्दीबाजी ना करें। एक छोटी सी गलती करोगे आप तो एज अ आपका भी लंबे टाइम तक रुक सकता है। तो इसीलिए आप ऐसा करो कि आपका दस से पंद्रह मिनट के अंदर केवाईसी वेरीफाई हो जाए। ओके एंड गाइस आप चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ। यहाँ पे बताया जा रहा है after submitting the name change wait patiently for Pi core team review. यहाँ पे उसी चीज़ को बताया जा रहा है, जैसे आपका नेम में गलती होता है तो आप चेंज करते हो, तो इन्होंने बोला है कि आप वहाँ पे थोड़ा रिव्यू के लिए वेट करो क्योंकि पाई कोर टीम तक गया है तो वहाँ पे उस चीज़ को समझेगा। Once the correction is made, जैसे ही आपकी करेक्शन हो जाती है इसका मतलब सबमिशन आपका वेरीफाई हो गया है, समझ रहे हो, मतलब आपका सबमिशन मतलब एक तरीके से आपने कर दिया है, मतलब आपने टाइप कर दिया कि मेरे नाम में ये गलती थी एंड then okay, तो उसके बाद वहाँ से अंडर रिव्यू के अंदर है, तो आप अपनी साइड से ये लेके चलो कि आपकी तरफ से हो गया और वही कुछ ही घंटों के अंदर या कुछ एक से दो दिन के अंदर आपका कंप्लीट कर देंगे, जैसा कि यहाँ पे साफ साफ लिखा है। एंड गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ जो कि इंडिया से लेके आ चुका है और इंडिया के अंदर जो pi network का रिवोल्यूशन है, जो क्रेज है, बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। और यहाँ बताया जा रहा है इन्होंने pi एज अ क्या खरीदा है? पिज़्ज़ा खरीदा है, पाई से पिज़्ज़ा खरीदा है। और यहाँ पे देखो अलग-अलग कंट्री के डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन के लोग हैं जिन्होंने इस चीज़ का एज अ प्रमोशन भी किया है, फोटोज़ भी सोशल मीडिया पे शेयर की है। यहाँ पे आप फोटोज़ देखो, इंडिया की फ़ोटोज़ है, यहाँ पर फोटोज़ है, तो बहुत सारी फोटोज़ है जो अलग-अलग कंट्री के पाइनियर्स है, बट इसके अंदर मोस्टली इंडियंस हैं। तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखो कि इंडिया के अंदर भी जो crypto करेंसी का क्रेज़ है अब वो बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। जो फिएट करेंसी है, जो नॉर्मल इंडियन करेंसी की बात करें या एज अ डॉलर्स की बात करें, इनका तो नाम या इनका तो काम रहेगा ही रहेगा इंपॉर्टेंटली, बट आपका जो एज अ crypto करेंसी जो रिवोल्यूशन है वो बहुत तेज़ी से इंडिया के अंदर भी आ रहा है। लोगों को अवेयरनेस हो रही है कि crypto करेंसी की एक्चुअल पावर क्या है, एक्चुअल नॉलेज क्या है, जो आप सभी को बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली एज अ स्ट्रॉन्ग बना सकती है। एंड गाइस चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे हैप्पी वीकेंड को लेके बताया जा रहा है आप सभी के as a Pi internal application के अंदर यूआई अपडेट आ चुका है और pi network डेली बेसिस पे बहुत ज़्यादा अपडेट्स दे रहा है। बात की जाए पाई चैन मॉल की या नॉर्मल एप्लीकेशन की, हर बार एज अ अपडेट करता जा रहा है, अपना वर्जन बढ़ाता जा रहा है, जिससे कि आप सभी को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों अब हम बात करने जा रहे हैं pi network के सबसे बड़े स्कैम के बारे में जो लोगों के साथ हो सकते हैं और ये हो भी रहे हैं, और यहाँ पे आप सभी को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इस सिचुएशन में एक भी गलती करते हो तो आपका अकाउंट प्रॉपरली सस्पेंड हो जाएगा या आपके जो कॉइन्स है किसी और अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएंगे। तो यहाँ पे इस टाइप का कुछ मैसेज आता है जहाँ पे pi network वेरीफाइड करके आता है, जिससे कि मोस्टली लोगों को ये लगता है कि ये रियल है। और यहाँ पे लिखा होता है we are holding an airdrop for pioneers who have successfully done KYC with a total price of कितना, सौ पाई। तो यहाँ पे एज अ आप सभी को एज अ जिन्होंने KYC वेरीफाई कर लिया है उसके साथ ये एयर ड्रॉप्स का लालच देते हैं कि जिसका KYC कंप्लीट हो गया है उसको हम एयर ड्रॉप्स भी दिलाएंगे और उसके साथ जो टोटल प्राइस होने वाला है वो सौ डॉलर के आसपास होने वाला है जो आप सभी को एज अ मिलने वाला है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा है we are so excited for the future, let's do the job as a proper, यहाँ पे नेम वगैरह भी लिखा रहता है और उसके साथ यहाँ पे लिखा है क्लेम योर रिवॉर्ड। तो लोग क्या सोचते हैं कि यार यहाँ पे जाके मुझे क्लेम करना है क्योंकि मेरा KYC वेरीफाई हो चुका है। दोस्तों ये उन्हीं अकाउंट्स को टारगेट करते हैं जिनका KYC कंप्लीट हो चुका है, जिससे कि उनका बेनिफिट हो, और यही चीज़ ये कर रहे हैं और इससे बहुत सारे पाइनियर्स फंस रहे हैं। क्योंकि आप क्या करते हो, सिंपल एक लिंक आता है, जैसे यहाँ पे लिखा है link claim in your profile, तो सिंपली आप लिंक पे क्लिक करते हो और उसके बाद आप अपना अकाउंट भी लॉगिन कर सकते हो। और आजकल का इतना हैकिंग सिस्टम फास्ट हो गया है, सिर्फ एक लिंक पे क्लिक करते ही आपका जो सिस्टम है, आपका जो फ़ोन है वो प्रॉपरली उसके पास एक्सेस चले जाता है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पे ऑफिशियली pi network ने बताया है कि हमारा ऐसा कोई अकाउंट नहीं है, तो आप कोई भी ऐसी चीज़ें बोले तो बिल्कुल भी विश्वास ना करें। एंड गाइस आज की वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। और अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर कर देना, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और बेहतरीन वीडियोस बनाने के लिए आप सभी के लिए। और चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ कॉमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। और उसके साथ दोस्तों आज का वीडियो हम फिनिश करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।